नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस रोजगार समाचार में। वैसे युवा जो शिक्षा के क्षेत्र में अपना योगदान देना चाहते हैं लेकिन CTET certified नहीं है, तो वैसे लोगों के लिए सुनहरा अवसर है। दरअसल nursery teachers के 100 पदों पर चंडीगढ़ शिक्षा विभाग द्वारा भर्ती निकाली गई है। आवेदन प्रक्रिया 10 जनवरी 2024 से ही शुरू है और आवेदन करने की अंतिम तारीख 5 फरवरी 2024 है। उम्मीदवार ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए उम्मीदवार इसके आधिकारिक website chdeducation.gov.in पर जा सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं उम्मीदवारों से इन भर्ती के लिए लिए जाने वाले आवेदन शुल्क के बारे में। तो जो उम्मीदवार अपना संबंध अनारक्षित वर्ग से रखते हैं उन्हें इस आवेदन के लिए हजार रुपए देने होंगे, तो वहीं आरक्षित उम्मीदवारों को इस आवेदन के लिए महज पाँच सौ रुपये ही देने होंगे। बात करें उम्मीदवारों के आरक्षण की, तो उसमें 45 पद जनरल कैटेगरी के उम्मीदवारों के लिए है, 27 पद ओबीसी के लिए है, तो वहीं 18 पद अनुसूचित जाति के लिए है। इसके अलावा 10 पद ईडब्ल्यूएस वर्ग के लिए आरक्षित किए गए हैं। साथ ही ईसीएम और पीडब्ल्यूडी के लिए भी हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की व्यवस्था की गई है। आइए अब बात करते हैं इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों के शैक्षणिक योग्यता के बारे में। तो उम्मीदवारों को सबसे पहले न्यूनतम पचास फीसदी अंकों के साथ बारहवीं पास होना जरूरी है। इसके अलावा उम्मीदवारों को nursery teacher education या प्री स्कूल एजुकेशन या अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन प्रोग्राम में कम से कम दो साल तक का डिप्लोमा या किसी भी मान्यता प्राप्त एनसीटीई संस्थान से बीएड nursery होना अनिवार्य रखा गया है। आइए अब आपको बताते हैं इन पदों के लिए चयनित उम्मीदवारों को क्या वेतन हर महीने दिए जाएंगे। तो बता दें कि इस चयनित उम्मीदवारों को लेवल छह ग्रेड पे चार हजार दो सौ और नौ हजार तीन सौ से लेकर चौंतीस हजार आठ सौ रुपये तक वेतन मिलेंगे। बात करें उम्मीदवारों की आयु सीमा की, तो न्यूनतम आयु अठारह वर्ष होनी चाहिए, तो वहीं उम्मीदवारों की अधिकतम आयु सैंतीस वर्ष निर्धारित की गई है। हालांकि आरक्षित वर्गों को इसमें भी छूट मिलेंगे। आयु की गणना एक जनवरी 2023 से की जाएगी। अब हम आपको बताएंगे कि इस भर्ती के लिए क्या परीक्षा पैटर्न होने वाले हैं। तो सबसे पहले आपसे आयोजित होने वाले एग्जाम में जनरल अवेयरनेस के पंद्रह प्रश्न, रीजनिंग और अर्थमेटिक्स से पंद्रह प्रश्न, टीचिंग एप्टीट्यूड से तीस प्रश्न, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से पंद्रह प्रश्न, पंजाबी लैंग्वेज से दस, हिंदी लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन से दस, इंग्लिश लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन से दस, मैथ से पंद्रह, जनरल साइंस से पंद्रह और सोशल साइंस से पंद्रह प्रश्न रहेंगे। यानी कि कुल 150 एमसीक्यू पूछे जाने वाले हैं। सभी परीक्षा 150 नंबर के होंगे। इसके लिए आपको ढाई घंटे तक का समय दिया जाएगा। इसमें आपको मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स चालीस फीसदी तक लाने होंगे। ध्यान रखें कि नेगेटिव मार्किंग भी होगी, जिसमें एक गलत उत्तर के लिए चौथाई अंक काटा जाएगा। आइए अब आखिर में आपको बताते हैं कि इस भर्ती के लिए आप आवेदन कैसे कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें कि आवेदन करने से पहले इसके नोटिफिकेशन को जरूर पढ़ लें। इसका लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। इसके बाद आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। इसका लिंक भी हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप चाहे तो यहाँ से भी डायरेक्ट जा सकते हैं। आधिकारिक वेबसाइट पर पहुंचने के बाद recruitment के टैब में जाएं। यहाँ recruitment फॉर एनटीआई का एक लिंक होगा। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आवेदन प्रक्रिया शुरू करें। मांगे जा रहे सभी जरूरी जानकारी को भरें। जिन भी डॉक्यूमेंट्स की मांग की गई है उसे अपलोड कर दें। उसके बाद इसे सबमिट कर दें। आवेदन करने के लिए आप नज़दीकी साइबर कैफे की मदद भी ले सकते हैं। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।